Hello, so last video में हम लोगों ने ग्रिड के बारे में देखा था, उसी ग्रिड को फर्दर और एक्सटेंड हम कर रहे हैं बेटर मैनर में। डिवीजन हम कैसे करेंगे, साइट को अगर हम डिफरेंट डिफरेंट सेक्शन में डिवाइड करना चाहते हैं तो कैसे करेंगे। उसके लिए एक सपोज हमें कोई भी वेबसाइट बनाना और वेबसाइट का जो डिज़ाइन है वो लुक लाइक ऐसा है कि हमारे पास एक टॉप में हेडर के लिए हमने एक रो डिफाइन कर रखा है और बॉटम में फुटर के लिए हमने एक रो डिफाइन कर रखा है और नेविगेशन बार को भी हमने डिफाइन कर दिया। नेविगेशन बार ऐसे हो मेरा, और इसमें हमने एक ऐड सेक्शन भी डिफाइन कर दिया। सो, अगर इस तरह से पेज हमको डिफाइन करना हो, डिवाइड करना हो ग्रिड सेक्शन के थ्रू, तो हम कैसे करेंगे, यही हम आज के इस वीडियो में आपसे डिस्कस करेंगे। सो, कैसे हमारा पेज डिजाइन होगा, तो सबसे पहले हमको HTML लिख लेना चाहिए। तो हमने HTML बॉडी सेक्शन के अंदर गए और हमने यहाँ पे हेडर, हम पहले से ही डिसाइड करके चल रहे हैं कि हमारा आईडी क्या होगा। हेडर का आईडी हम अभी डिफाइन करेंगे, उसके लिए हमने पेज हेडर डिफाइन कर दिया कि मेरा आईडी जो होगा वो पेज हेडर होगा। बट अभी ये लुक नहीं आएगा, रीजन कि हमने अभी हेडर डिफाइन नहीं किया है। तो हमें क्या करना चाहिए, सबसे पहले अपने पेज को डिफाइन कर लेना चाहिए कि कितने एरिया हमें डिफाइन करना है, डिवाइड करना है। तो हमने यहाँ पे एक हेडर बनाया और हेडर के अंदर हमने एक सिंपल सा मार्क्यू, अभी मेरे पास और कोई ये इमेज नहीं है तो हम सिंपल एक टेक्स्ट को मार्क्यू मूव करा के हम यहाँ पे यूज कर रहे हैं। मार्क्यू बिहेवियर ऑल्टरनेट हमने यूज किया, alternate and scroll amount 10 हमने दे दिया है और इसमें हमने केवल लिख दिया CodeSquadz. नाउ ये मेरा हेडर सेक्शन कंप्लीट हो गया। उसके बाद आर्टिकल, यानी कि अगर हम कुछ मैसेज जो हमारा मेन, आप कह सकते हो मेन एरिया जिसमें हमारा ऑलवेज कंटेंट चेंज होता रहेगा, उसको हम आर्टिकल कह रहे हैं। आर्टिकल हमने लिया यहाँ पे और आर्टिकल का भी एक आईडी हमने यहाँ पे बना दिया, बट आईडी अभी डिसाइड नहीं है इसलिए हम आईडी को यहाँ पे यूज नहीं कर रहे हैं। और आर्टिकल एरिया में हम जब वर्क करेंगे तो उसको और बेटर तरीके से इसमें डिफाइन करेंगे। Now navigation bar, navigation bar के लिए एनएवी, हम एनएवी यानी कि नव बार, इसका भी एक आईडी हमने दे दिया और आईडी के बाद मल्टीपल हम इसमें हाइपरलिंक बनाना चाहते हैं कि हम डिफरेंट डिफरेंट मल्टीपल पेजेस पे जा सके और वो हमारा पेज आर्टिकल एरिया में शो हो। सो हम यहाँ पे अभी केवल हाइपरलिंक दे दे रहे हैं। हाइपरलिंक दिया और हाइपरलिंक में हमने कहा login, B R line break, A href sign, sign up, A href sign up हमने दे दिया। लॉगिन के जगह पे आप साइन इन भी यूज कर सकते हो एज पर योर रिक्वायरमेंट। और बी आर हम इसलिए यूज कर रहे हैं सो that कि मेरा जितना भी लिंक है वो नेक्स्ट लाइन में आता रहे। ए एच रेफ हमने लिया, ए एच रेफ और about B R tag next line के लिए, contactors A href contact and A href profile section भी एक हम ऐसे डिजाइन में दे दे रहे हैं सो that कि कुछ हमारा दिखाई दे हमारे पेज पे। नाउ आफ्टर दैट एक ऐड सेक्शन हमने बनाया था, उस, उसके लिए भी हम एक डिवीजन बना ले रहे हैं। आईडी अभी डिसाइड नहीं है इसलिए हमने केवल एक डिव बना के हमने यहाँ लिख दिया एड्स। नाउ फुटर सेक्शन हमको चाहिए, फुटर भी बनाना है, तो फुटर के लिए हमने यहाँ पे ले लिया फुटर आईडी। और आईडी सेक्शन में जब हम पेज को डिजाइन करेंगे, सीएसएस डिजाइन करेंगे, तो उस सेक्शन में हम इसमें यूज करेंगे। हम यहाँ केवल लिखना चाहते हैं at the rate copy. At the rate copy C जो हमारा सिंबल होता है वो अगर आप एट द रेट कॉपी अगर आप लिखते हो तो ऑटोमेटिकली वहाँ पे कॉपीराइट का सिंबल आ जाता है। ऑल राइट्स आर रिजर्व्ड, हमने ऐसे ही ऑल राइट्स आर रिजर्व्ड हमने यहाँ पे लिख दिया। मेल टू अगर आप जो भी लिखना चाहते हैं एज पर योर रिक्वायरमेंट आप कर सकते हैं। नाउ अब ये जो हमारा पेज बन के आया, ये पेज अभी एक सिंपल टेक्स्ट फाइल के तरह दिखाई देगा। अगर हम इसे रन करके चेक करें तो एक सिंपल टेक्सचुअल डॉक्यूमेंट के तरह दिखाई देगा। लुक बेटर नहीं आएगा, ना ही उसमें कुछ कलर से सब दिखाई देंगे। सो, हम क्या चाहते हैं कि इसका लुक जैसे कि हमने अभी डिवाइड किया था पेज को, उस तरह से डिवीजन आए, तो हमें सीएसएस इसके लिए लिखना पड़ेगा। सीएसएस ही हमारे पेज को लुक देता है, लुक एंड फील जिसको हम कहते हैं, वो सीएसएस के थ्रू ही हमारे पेज पे आता है। सो that हम अब इसके लिए सीएसएस कैसे लिखेंगे। सीएसएस नॉर्मली हम हेडर सेक्शन में लिखते हैं, बट आप जहां चाहें वहां लिख सकते हो। सो हमने स्टाइल यहाँ पे एक टैग लिया और सीएसएस हमें लिखना। सबसे पहले हम बॉडी पार्ट को चेंज कर रहे हैं। हमने बॉडी पार्ट में कहा कि मेरा डिस्प्ले जो टाइप होगा वो ग्रिड होगा।
तभी हम इसको ग्रिड में डिफाइन कर सकते हैं। नाउ जो एरिया है हमारा, अब उस एरिया को, ग्रिड के एरिया को हम डिवाइड करना चाहते हैं रो और कॉलम में। सो हमने यहाँ पे लिखा grid area, grid template area, और एरिया हमने यहाँ पे कहा कि मेरे पास सपोज थ्री सेक्शन हम एज्यूम करके चल रहे हैं कि मेरे पास थ्री सेक्शन होगा। टॉप में तीनों सेक्शन जो है हमारा हेडर के लिए रिजर्व होगा। नेक्स्ट जो हमारा है रो, जो कि हमने यहाँ पे अभी डिवाइड किया था, देखा था, इसमें क्या है, यहाँ भी अगेन हमारा हम कहें तो ये थ्री सेक्शन में है, एक नेविगेशन बार, दूसरा आर्टिकल और तीसरा ऐड। सो हम यहाँ पे अब लिखेंगे NAV, article and ads. And third row जो हमारा है, उस थर्ड रो में NAV and footer, footer, footer हमारा दो प्लेस को एक्वायर कर रहा है। आप यहाँ चेक कर सकते हो, फुटर हमारा दो प्लेस को एक्वायर कर रहा है, एनएवी एक पार्ट को और ऐड एक पार्ट को, और एक पार्ट को आर्टिकल हमारा, बट जो हेडर है वो थ्री पार्ट को एक्वायर कर रहा है। सो हमने यहाँ पे एरिया डिफाइन कर दिया। नाउ अब हम क्या चाहते हैं कि रो और कॉलम का साइज डिफाइन करें। तो यहां हमने लिखा ग्रिड टेम्पलेट, पहले रो को कर लेते हैं कि रो का साइज हमारा क्या होगा। तो हमने कहा 70% या 70 पिक्सल हेडर के लिए ले लेते हैं, one F R one free space article बीच के एरिया के लिए ले लेते हैं, एंड 70 पिक्सल फुटर एरिया के लिए हम एक्वायर कर ले रहे हैं। नाउ रो की बात करें हम, ये तो रो हो गया। अब हम कॉलम की बात करना चाहते हैं कि कॉलम हमारा क्या होगा। सो कॉलम में हमने कहा 15% हमारा नेविगेशन बार के लिए होगा, वन एफ आर आर्टिकल के लिए होगा और 15% हमारा ऐड के लिए होगा। नाउ ये हमने एक पेज डिफाइन कर लिया। अब हम जितने भी कॉलम हैं, रो हैं, उनके बीच में हम गैप चाहते हैं। गैप के लिए हम यूज करते हैं grid row gap, grid column gap. तो हमने यहाँ पे लिखा ग्रिड रो गैप। अब ग्रिड रो गैप आपको देना कितना है तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। हमने अभी 5 पिक्सल 5 पिक्सल दोनों के लिए grid column gap and row gap के लिए हमने 5 पिक्सल 5 पिक्सल को रिजर्व कर दिया। नाउ उसके बाद हाइट, हाइट हमने कहा 100 VH, VH का फुल फॉर्म होता है व्यू हाइट, VH। अब ये बॉडी हमारा डिफाइन हो गया। बॉडी डिफाइन होने के बाद आप एक हम व्यू देख लेते हैं कि जो मेरा पेज था उसका व्यू कैसा आ रहा है। अब आप देखोगे नॉर्मली ये डिफाइन हो गया है। अब इसमें हम एक और कॉलम ले लेते, मार्जिन, मार्जिन हमने कह दिया कि दैट इज व्हाट 0 हमारा मार्जिन होगा। नाउ अभी जो ये है कलर्स नहीं होने के चलते एग्जैक्ट प्लेस पे नहीं दिखाई दे रहा है, तो हमने यहाँ पे सबसे पहले header, footer, NAV, articles, ads जितने भी हैं उनके लिए हम चाहते हैं कि एक कलर डिफाइन कर दें। तो हमने लिखा header, footer, NAV, article and div. ये 5 सेक्शन हमने डिवाइड किए थे। इसमें हमने पैडिंग, सबके लिए पैडिंग जो है फिक्स हमने कर दिया 1.2 EM। ये भी एक मेजरमेंट यूनिट है। और बैकग्राउंड जो हमने फिक्स किया RGB में देना है। ऐसे हम कलर डायरेक्ट यूज कर सकते हैं, बट एग्जैक्ट कलर आपको अगर चाहिए और उसका आपको कलर का कोड याद नहीं है तो आप ऐसे भी किसी नंबर को मिक्स करके एक कलर आप डिफाइन कर सकते हो। नाउ अगर हम देखें हमारा पेज लुक कैसा आ रहा है तो देखिए ऑटोमेटिकली अब आपको एग्जैक्ट लुक आपके सामने दिखाई देने लगा। नाउ अब जितने भी आईडी हमको बनाने हैं उन आईडी को भी हम बना लें। सो आईडी हमने यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट आईडी बनाया। सबसे पहले आईडी बनाया पेज हेडर। पेज हेडर के लिए हमने कहा कि ग्रिड एरिया, इसका नेमिंग हमको करना पड़ता है ग्रिड एरिया, और इसका नेम हमने दे दिया header. Fine. Next page footer, और इसके ग्रिड एरिया का नेम हमने ग्रिड एरिया फुटर दे दिया। नेक्स्ट फुटर के बाद आर्टिकल, आर्टिकल में हमने दे दिया पेज आर्टिकल और grid area article. Now NAV, main NAV, और इसका हमने ग्रिड एरिया दे दिया NAV।
साइट एड्स, और इसके ग्रिड एरिया का नेम हमने ऐड दे दिया, ग्रिड एरिया नेम हमने दे दिया एड्स। नाउ अब ये जितने भी हमने आईडी बनाए हैं पहले इसको हम यूज कर लें। जैसे हेडर के लिए हमने बनाया था पेज हेडर, तो पेज हेडर। आर्टिकल के लिए हमने बनाया था, आर्टिकल के लिए पेज आर्टिकल, तो हमने यहाँ पे लिख दिया पेज आर्टिकल। एनएवी के लिए हमने बनाया था main NAV, main, main NAV. Division के लिए साइट ऐड, साइट एड्स, और फुटर के लिए हमने बताया था पेज फुटर। नाउ अब लुक हम यहाँ पे चेक करें कि लुक हमारा जो हम एग्जैक्ट हमने डिसाइड कर रखा था वो लुक आ रहा है या नहीं, यही हमने डिसाइड किया था और लुक मेरे पास आ गया। नाउ एक और, अब जब भी हम कोई भी पेज बनाते हैं तो उस पेज को मेनली हमें क्या करना होता है, अगर आप उसको रेस्पॉन्सिव बनाना चाहते हो कि किसी भी डिवाइस पे बेटर ये ओपन हो जाए, और जैसे मोबाइल पे हम ओपन करें तो मोबाइल के अकॉर्डिंग टू आ जाए, और अगर आप लैपटॉप पे ओपन करते हो तो लैपटॉप पे अकॉर्डिंग, डेस्कटॉप पे या पाम टॉप, जितने भी आपके अलग-अलग हैं उनके लिए हम यहाँ पर रेस्पॉन्सिव भी बना सकते हैं। सो रेस्पॉन्सिव बनाने के लिए हमको अलग-अलग वर्क करना पड़ता है। तो कैसे करते हैं उसके लिए एट द रेट मीडिया हम यूज करते हैं। सो इसी पेज को हम रेस्पॉन्सिव बनाना चाहते हैं, तो रेस्पॉन्सिव बनाने के लिए हमने यहाँ पे यूज किया at the rate media, at the rate media हमने यहाँ पे कहा all and max width, maximum width हमने डिसाइड कर दिया इसका 575 पिक्सल, 575 पिक्सल हमने डिफाइन डिजाइन ये यूज कर लिया। नाउ 575 पिक्सल पे एरर क्यों दे रहा है ये चेक कर रहे हैं हम। ओके, ये एरर इसलिए दे रहा है हमने कि यहाँ पे कोलन नहीं यूज किया था, कोलन नहीं यूज करोगे तो एरर देगा। नाउ बॉडी जो है, अगर हमारा स्क्रीन चेंज होता है तो ये किसके अकॉर्डिंग टू किसको चेंज करे, तो हमने कहा बॉडी को चेंज करो। और ग्रिड टेम्पलेट जो हमने एरिया डिफाइन किया था उस एरिया को अब आप डिफरेंट मैनर में शो कर दीजिए। किस मैनर में शो करना है कि ऊपर हमारा हेडर आ जाए, देन आर्टिकल आ जाए, देन ऐड आ जाए, नाउ एनएवी आ जाए और लास्ट में हमारा फुटर शो हो जाए। सो, ये जो हमने यूज किया इससे क्या होगा, हमारा ये रेस्पॉन्सिव पेज हमारा शो होने लगेगा। और उस केस में हमारा जो रो है और कॉलम का साइज हमको डिफाइन करना होगा। तो ग्रिड टेम्पलेट फर्स्ट रो को हमने कहा कि ये हमारा 70 pixel, 70 pixel, 1 F R and 70 pixel, 1 F R and 70 pixel, 5 हमारे हैं टोटल, हमने सबको यहाँ पे डिफाइन कर दिया। और कॉलम हमारा जो हो ग्रिड टेम्पलेट कॉलम, ये सबका fix size 1 free space region की हमको कैसे शो करना है, वर्टिकली हम शो करते हैं जब रेस्पॉन्सिव हम बनाते हैं। तो इसको ऐड कर देने से आपका पेज क्या हो जाता है, रेस्पॉन्सिव हो जाता है। रेस्पॉन्सिव का मीनिंग क्या है कि अगर आप इसको इंस्पेक्ट में जाके डिवाइस मीडिया को चेंज करें तो वो उसके अकॉर्डिंग टू ऑटोमेटिकली ये, जैसे सपोज हमने यहाँ पे कहा स्विच, स्विच किया, उसके अकॉर्डिंग टू ये आ जा रहा है। आप यहाँ अपने मीडिया को भी चेंज कर सकते हो, यानी कि मोबाइल इस पे जिस पे भी आप देखना चाहते हो तो ये रेस्पॉन्सिव आपको शो होने लगता है। नाउ हम क्या चाहते हैं कि अब हमारा ये जो पेज है आर्टिकल एरिया में एक कोई भी कुछ भी अगर हम बनाते हैं, सपोज हम चाहते हैं कि लॉगिन बॉक्स लॉगिन पे क्लिक करें तो यहाँ लॉगिन का बॉक्स शो हो। सो उसके लिए हमको क्या करना होगा, एज इट इज ये जो हमने है इस पेज को हम बनाने जा रहे हैं, सबसे पहले हमको क्या करना होगा, जो हाइपर लिंक है इस हाइपर लिंक पे हमने कह दिया login dot H T M L एक पेज हमारा होगा जो कि हाइपर लिंक पे ओपन होगा। नाउ आप एज इट इज इसको कॉपी कीजिए, कॉपी करने के बाद एक पेज, नया पेज आप बना लीजिए जिसका नेम हम रखेंगे login dot H T M L, login dot H T M L. As it is हमने इसको कॉपी किया और आर्टिकल एरिया जो हमारा है, आर्टिकल जिसमें हमने लिखा था, यहाँ अभी हम कुछ खास डिजाइन नहीं करने जा रहे हैं, केवल सिंपल एक लॉगिन बॉक्स बना रहे हैं। लॉगिन टेबल के फॉर्मेट में हमने लिख दिया लॉगिन टेबल, और टेबल में हमने कहा टी आर, और टी आर के अंदर लेबल फॉर यूजर नेम और डिस्प्ले क्या हो, यूजर नेम डिस्प्ले हो। इसको हमने एक कॉलम के अंदर टीडी सेक्शन में शो किया। नाउ सेकेंड कॉलम में टेक्स्ट बॉक्स जिसमें कि यूजर नेम हम इनपुट करें टीडी, और यहाँ हमने इनपुट बॉक्स इनपुट टाइप बनाया टेक्स्ट, और इसका आईडी हमने दे दिया यूनेम। नॉर्मली जो हमारा फॉर में होता है वही हम यहाँ पे देते हैं, बट आप चाहें तो उसको चेंज कर सकते हैं। ये फर्स्ट रो हो गया। सेकंड रो में हमने कहा T R T D label for password और सो हमारा हो पासवर्ड। नाउ टीडी और यहाँ हमने कहा input type password, password box बना रहा है और आईडी इनका हमने दे दिया पासवर्ड। नाउ एक बटन बना ले जिसपे कि लॉगिन लिखा हुआ हो टीआर, और बटन जो बनाया वो एक ही कॉलम सेंटर में आया, तो कॉलम स्पैन, कॉलम स्पैन क्या करता है, दो कॉलम तीन कॉलम जितने कॉलम को आप मर्ज करना चाहते हो मर्ज कर सकते हो। अलाइन हमने कह दिया कि तुम सेंटर में आ जाओ। सीएसएस लिखते तो सीएसएस के लिए डिफरेंट हमको लुक देना पड़ेगा, और बटन टाइप हमने यहाँ पे बटन बना दिया और उस पर कैप्शन यानी कि जो लेबल है वो लॉगिन लिख दिया। नाउ ये मेरा पेज जो है रन कर रहा है। ये पेज हमारा, इस पेज पे अब हमने लॉगिन पे क्लिक किया, लॉगिन बटन पे क्लिक किया तो ये देखिए आपके आर्टिकल एरिया में अब क्या आ रहा है, लॉगिन आ रहा है। सो, इसी तरह से हम वेबसाइट डिजाइन करते हैं और इस वेबसाइट को जो हमने डिजाइन किया सिंपल HTML और CSS को बेसिक लर्नर के लिए कि कैसे कोई भी अगर हम स्टार्टिंग कर रहा है सीखना, लर्निंग सीख HTML CSS, तो कैसे वो पेज को डिजाइन करेगा। सो, आप इस यूट्यूब को जो हमारा वीडियो है यूट्यूब पे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, सो दैट और बेटर से बेटर कंटेंट हम बना सकें। Thanks for today, thanks.